तो आज हम थोड़ी सी बातें भी करेंगे, है ना? तो पहली बात, तीन इंपॉर्टेंट थिंग जो लाइफ की है वो ये है। देख रहे हो आप? जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं एक आम आदमी के जीवन में, आम इंसान के जीवन में। सबसे पहली बात, आप अपने ड्रीम को कभी ना रोकें। यानी कि जो आपका ड्रीम है उसके लिए आप चेस करते रहें, उसके लिए आप लगातार प्रयास करते रहें, क्योंकि जो आप एफर्ट डालते हो वो एफर्ट कहीं जाते नहीं है, है ना? जो आप एफर्ट रखते हो वो एफर्ट कहीं जाते नहीं है, है ना? वो आपके एफर्ट कभी ना कभी किसी ना किसी रूप में आपको जरूर कुछ ना कुछ अच्छा करके दे जाएंगे, है ना? और बी योर सेल्फ, आप अपने आप के साथ रहें और खुशियां फैलाते रहें। अच्छा, बी your self का एक बहुत बढ़िया चीज होती है। उसकी बढ़िया चीज यह है कि आप, सेकंड पॉइंट लिखा है, आपके पास फ्रीडम है फेल होने की। क्यों? क्योंकि आपकी जिंदगी में ऐसा जरूर होगा कि कोई ना कोई बच्चा आपसे अच्छे नंबर ला रहा होगा, कोई आपसे बेकार नंबर ला रहा होगा, है ना? कोई ऐसा भी होगा कि भाई आपसे बहुत एकदम जबरदस्त कंपटीशन रख रहा होगा। तो आपको उन सब लोगों के बारे में सोचना नहीं है। देखो किसी के आप देखो होगा ही ऐसा, कोई ना कोई आपसे अच्छा होगा, कोई ना कोई आपसे ज्यादा टैलेंटेड होगा, कोई ना कोई आपसे ज्यादा बढ़िया तरीके से चीजों को डील कर रहा होगा। तो आप अपने आप के साथ रहें, और अपने आप के साथ रहेंगे तो उससे क्या होगा कि आपके पास एक बहुत बढ़िया चीज है कि आपके पास फ्रीडम है फेल होने की। और जब आप बार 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 फेल होते हैं तो फेल से आपकी लर्निंग मिलती है, और उसी लर्निंग से आप ऊपर जाते हैं। यस, एक बच्चा कह रहा मी वर्सेस मी, यस, तो वही मी और दूसरा मी वो आप ही हैं। जो पिछला दिन है आपका वो अगले दिन आप ही के साथ कंपेयर हो, किसी और के साथ कंपेयर ना हो। और हर चीज के बारे में थर्ड पॉइंट जो कह रहा है वो यही कह रहा है कि से I don't know, है ना? आपको नहीं पता, या आप बिल्कुल बोल सकते हैं, ठीक है। अगर आपको कोई नहीं पता, कोई चीज नहीं पता है तो आप बिल्कुल बोल सकते हैं। ये हर चीज हर किसी के बस की बात नहीं होती है, और हर चीज हर किसी को आती भी नहीं है, है ना? एक बड़ी फेमस सी आपने बात सुनी होगी, है ना? कल मैं पढ़ रहा था तो मुझे भी वो बात याद आई, मैं भी पढ़ाई करता हूँ यार, ऐसा नहीं है कि मैं ये सोच रहा था कि यार एक एग्जाम है, ठीक है, और उस एग्जाम में मैंने भी कभी सुन रखी थी, मेरे टीचर ने मुझे सुनाई थी कि अगर आप ये सोचें कि भाई एक बंदर है, एक मछली है और एक चीता है, तो अगर आप ये सोचें कि भाई एक पेड़ पे चढ़ना है, बड़ी फेमस है, आप लोगों ने भी सुनी होगी, तो ये तो मतलब गलत बात है ना, मछली कैसे चढ़ेगी पेड़ पे?
तो सबके अलग अलग कंसर्न होते हैं दुनिया में, लेकिन हम जिस चीज के लिए काम कर रहे हैं वो काम होता है ऐसा कि हो सकता है कि हम उसमें कंफर्टेबल ना हो, हम किसी और चीज में कंफर्टेबल हो, मतलब हमें कोई और चीज पसंद हो। तो अगर आपको कोई और चीज पसंद होगी तो वो आप बेहतर तरीके से कर पाओगे, है ना। तो ये बड़ी अजीब सी चीज चलती है ना। लेकिन आपको क्या करना है, आपको सिर्फ और सिर्फ एक काम करना है। क्या? कि जो भी आपके पास काम है, जो भी आप एफर्ट लगा सकते हो वो लगाओ। भाई अगर कोई चीज आपके हाथ में है और आपके साथ कोई चीज खराब हो रही है तो आप उसको चेंज करो, और अगर नहीं है आपके हाथ में और आप उसके लिए कुछ नहीं कर सकते तो टेंशन क्यों लेना, है ना। तो मेन कहानी यही है कि आप अपने आप के साथ ही लड़ाई करेंगे और अपने आप के साथ ही बेहतर होते जाएंगे। हर दिन आपका पिछले वाले दिन से बेहतर होना चाहिए, ठीक है। अप्स एंड डाउन्स चलते रहते हैं, सबके साथ ऐसा होता है, कोई दुनिया में ऐसा नहीं है जो फेल ना हुआ हो। तो फेल होने से डरने की जरूरत है ही नहीं। क्यों? क्योंकि ये तो पता है कि सक्सेस का रास्ता जो है वो फेल होके ही जाता है। किसी को सक्सेस मिली है इसका मतलब वो फेल भी हुआ है, ठीक है।